शोजे मैं आपके लिए गर्मा गर्म खाना ड्राइंग रूम में लेकर आती तो बेगम दो खुजूरे ही ले आती साथ खा लेता खाने के बाद शायद अल्ला शिफादे देता कौन सी खुजूरे वही जो मेरा दो सरफीह में देख गया था कौन सी खुजूरे आठ दस और मिलक शेक बना कर पी लिया कि क्या हुआ आपको पेगम चोड़ी सी बात में आइना दिखा लिया मुझे मैं अभी आता हूं कहां जा रहे है काना चोड़कर आकर बताता हूं असलाम लेकूम वालेकूम असलाम कह रही है थे गफूर साब इतनी एमर जंसी में प्लाट पर बुलाया नगीम ये मेरा प्लाट देख रहे हो इस पर अगर बिल्डिंग घड़ी करना ही हो तो कितनी तेर हमें काम शुरू कर सकते हैं ओ गफूर साब आपको तो पता है अपना काम है जद्धी पुष्टी खेके दारी है दो गंटे में शुरू हो जाएगा ठीक है तो पर ठीक है नदीम मैं यहां एक खुबसूरत मस्यद बिनाना चाहता हूँ माशालला माशालला दो गंटे में यहां काम शुरू करो मैं मगरब से बेले यहां खुदाई देखना चाहता हूँ गफूर साफ तो ऐसे काम करवा रहे हैं जैसे ने पता हो कि मैंने मगरब के बाद मरचान है फ्यारियत तो है गफूर साफ इतनी जल्दी अभी तो नक्षा भी बनना है नदीम जिन्दीगी और मौत तो खुदा गया आफ में मैं वैसे बिमार सुदार में ता हूँ मैं चाहता हूँ कि अपने हाथ से बनाईवी मस्जद में एक नमाज अदा करके जाओ इस विए मैं चाहता हूँ कि बहुत जल्दी यहां एक मस्जद का मेरा अच्छा अब तुमने दो गेंड़े का बोलाया ना यह 30,00,00,00 के चेक है ठीक है जी जी सखलास और शोक से आप काम करवा रहे हैं ना इन्शालला दो गंटों में शुरू हो जाएगा मैं गाड़ी में बठा हूँ अपनी लेबर बलाओ और फॉरण काम सुरू कर दो ठीक है ठीक है कहां चले गए थे आप बेगम आपके छोटे सी बात में मेरी आँख्या कोड़ी मैं पागल आपके आशो और आम ढूरता रहा और अपने लिए रहेश और आराम का इंतिजाम मैं कर सका क्या मतलब मैं अपने असली घर और असली रहेश का इंतिजाम करने गया था क्या कह रहे हैं आपको पूर साब मैं अप स्कून से मर सकता हूँ अब मेरी दूब को बहुत स्कून मिले गए आप लोगों न तो मेरे लिए चार खजूर के दाने छोड़ना गुआरा नहीं किये अपनी नेक कमाई से एक बड़ा इसा आगे में दिया है और और इससे मेरे दिल बहुत स्कून मसूच कर रहा है मैं मरने के बाद आपकी दूआँ का मोहताज नहीं रहूंगा बेगा मैं मैं पैसे के पीछे पागल था और अपनी आखरत भूल चुका था अब मेरी रूख को चैन मिल गया है अब मेरी रूख को ठंटक मिल गयी है एए इमान वालो ये दुनिया फानी है अमीर गरीब बड़ी गाड़ियों में सफर करने वाले करोड़ों के मालिक देश परदेश में पैसे और अपनों की खातर खाग चानने वाले बड़े बिसनसमें कामपणियों के मालिक सिर्फ एक लमह के लिए अपने गिर्बान में जांकर देखें क्या आपने अपनी आखरत और असर रहेश का बदुबस कर लिया है ये जिन्दगी बहुत छोपीजी है देखते देखते रियत की मानद हाथ से पिसलती जा रही है चंद सांसें फिर सामने दो कज़ खबर मैंने तो मैंने तो मस्ज़द तामीर करके अपनी रूप को स्कून दे दिया है अब मैं स्कून से मरसता हूँ आप सब हमारी वीडियो देखने वाले चाहे एक रुपिया ही सही इंसानियत और अल्ला की रा में खर्च करते जाओ किसी गरीब का सहारा बनकर किसी गरीब बेटी की शादी करणा कर किसी भेवा के सर पर हाथ रखकर अपनी एसित के मताबक अपनी आखरत सवार लो खुदा की कसम एक हवा का जोंका आएगा और ये दुनिया की सारी आशो अराम छूड जाएगा और मौत की अगोश में जास होएंगे अपनी दॉलत बन मानना करें इंसान तेरी सारी दॉलत की उकात सफैद कफन और दोगा जमीन है दूआ है हमारी वीडियो देखकर की सिंगा दिल्बाद ल्याएग